हाय एवरीवन, मैं हूँ शिवांगी और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Classy Bhava Kitchen में। तो फ्रेंड्स, किसी भी ख़ास मौके को सेलिब्रेट करने के लिए केक बनाने का मन तो हम सभी का ज़रूरी करता है कभी ना कभी। और गाइज़, अगर घर के सामान से केक बन जाता है तो हम बना भी लेते हैं, बट बात आके फंस जाती है whipped cream पे। जी हाँ फ्रेंड्स, हमारे बड़े सारे फ्रेंड्स बताते हैं कि सब कुछ मिल जाता है लेकिन whipped cream नहीं मिलती है उन्हें। तो आज आपकी इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए यहाँ पे मैं शेयर करने जा रही हूँ घर पे मार्केट के जैसी whipped cream बनाने की रेसिपी, और ये हम करेंगे एक बढ़िया से जुगाड़ से। तो ये वाली गाइस रेसिपी ना मुझे सजेस्ट की थी दूध वाले भैया ने, और गाइस ये कोई बटर, पनीर या घी से बनी हुई फ्रॉस्टिंग बिल्कुल भी नहीं है। केवल थोड़ा सा दूध, आधा कप दूध और एक और इंग्रेडिएंट से मिला करके मैंने इसको बनाया है। टेस्ट में, टेक्सचर में, जैसे कि आप देख भी सकते हैं, बिल्कुल बाज़ार वाली whipped cream की तरह इसका टेस्ट और टेक्सचर है। और साथ ही शेयर करने वाली हूँ आपसे डिज़ाइनर birthday cake की रेसिपी घर के सामान से, बिना अंडा, बिना अवन, बिना whipped cream. बहुत यूज़फुल वीडियो गाइस, पूरा ज़रूर देखिएगा। मैंने डिटेल में एक्सप्लेन किया है कि आप घर पे कैसे अवेलेबल सामान से whipped cream बना सकते हैं। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं केक बनाना। तो गाइस, सबसे पहले केक स्पॉन्ज बनाने की तैयारी करेंगे और इसके लिए देखिए एक कढ़ाई मैंने रख दी है गैस पे, हैवी भारी तरह की कढ़ाई है। इस पे मैंने एक वायर स्टैंड डाल दिया है, उल्टा प्लेट करके आप डाल सकते हैं। ढक दिया इसको, धीमी आंच पे दस मिनट के लिए इसे प्री हीट होने देंगे। नाउ गाइस, छः इंच का केक टिन यहाँ पे मैंने लिया है। आप फ्लैट बेस का कोई बोल ले सकते हैं स्टील वगैरह का, और इसको मैं इको बेक से लाइन कर दे रही हूँ ताकि आराम से केक बाहर निकल आए। और इको बेक क्योंकि इको फ्रेंडली होता है इसलिए इसको यूज़ करना भी हार्मफुल नहीं होता। नाउ फ्रेंड्स, अभी मैंने एक मिक्सिंग बोल ले लिया है और इस पर मैं डाल रही हूँ आधा कप और दो बड़ा चम्मच पिसी हुई शक्कर। साथ ही में मैंने इसमें डाला है एक चौथाई कप दही, जो कि ठंडा भी नहीं है, गर्म भी नहीं है और खट्टा भी नहीं है। तो गाइज़, ये जो मेजरमेंट है ना, इस प्रॉपर मेजरमेंट से आधा केजी का केक हम बना करके तैयार करने वाले हैं। एक चौथाई कप मिल्क, और अभी सारी चीज़ों को हम बिल्कुल अच्छे तरीके से मिक्स कर रहे हैं हम, ताकि शक्कर बढ़िया तरीके से इसमें घुल जाए। जैसे ही शक्कर घुल जाती है गाइज़, इसमें मैं डाल रही हूँ अभी तीन बड़ा चम्मच ऑयल, एक छोटा चम्मच वन टीस्पून वनीला एसेंस भी हम इसमें डाल रहे हैं। तो और अगर वो भी नहीं अवेलेबल है तो आप ये जो दो रुपये का सैशे आता है ना नेस्कैफ़े कॉफ़ी वगैरह का, वो पूरा एक सैशे भी डाल सकते हैं, तो इससे भी केक का फ्लेवर अच्छा ही आएगा। तो अभी इन सारी लिक्विड इंग्रेडिएंट्स को बिल्कुल अच्छे तरीके से हमने मिक्स कर दिया है और अभी इस पर मैंने छन्नी रख ली है बोल पे। इसमें सबसे पहले मैं डाल रही हूँ तीन चौथाई कप, यानी कि एक कप से थोड़ा सा कम एक मैदा, सौ ग्राम मैदा है ये। इसमें जाएगा दो बड़ा चम्मच मिल्क पाउडर। गाइस आप चाहें तो दस रुपये का ऐसे छोटा सा सैशे भी ले सकते हैं डेयरी वाइटनर का, इससे क्रीमी टेस्ट आता है केक में। फिर इसमें जाएगा तीन चौथाई टीस्पून बेकिंग पाउडर, यानी कि एक टीस्पून से थोड़ा सा कम, एक चौथाई टीस्पून बेकिंग सोडा। सारी चीज़ों को बिल्कुल अच्छे तरीके से छान के liquid ingredients and dry ingredients को हम अच्छे से मिक्स कर ले रहे हैं और एकदम स्मूथ और लम्प फ्री बैटर आपको बनाना है। बीच में आपको एक दो बड़ा चम्मच मिल्क की ज़रूरत पड़ सकती है तो वो भी मिक्स कर दीजिएगा। एंड गाइस प्रीमिक्स से एक केक बनाना चाहते हैं तो 200 ग्राम वनीला केक प्रीमिक्स में ऐड कीजिएगा दो बड़ा चम्मच ऑयल एंड आधा कप एक दो बड़ा चम्मच पानी मिक्स करके स्मूथ बैटर बना करके केक बना लीजिएगा। फिर गाइस क्योंकि टूटी फ्रूटी फ्लेवर हम देने वाले हैं इसलिए मैंने एक चौथाई कप मिक्स कलर की टूटी फ्रूटी मैंने बैटर में डाल दी। गाइस काफ़ी बड़े साइज़ की है ये, जितनी ज़्यादा आप टूटी फ्रूटी डालेंगे गाइस उतना ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा, मतलब फ्रूट की बाइट्स ही आती है इसमें। और इसको मैंने मिक्स कर दिया है हल्के हाथों से। इस बैटर को ट्रांसफ़र कर लिया है केक के टिन में। हल्का सा टैप किया तो बराबर हो गया। अभी तक कढ़ाई भी प्री हीट हो चुकी है तो कढ़ाई में हमने ट्रांसफ़र कर दिया है केक का बैटर, ढक दी कढ़ाई और करीब 40 मिनट्स के लिए धीमी आंच पे हम इसे अच्छे से बेक हो जाने देंगे। 40 मिनट हो चुके हैं, चेक किया हमने इस केक को तो ये देखिए बिल्कुल क्लीन टूथपिक बाहर निकल के आई है ना। गाइस आप देख सकते हैं कितना अच्छा फूला है केक, बिल्कुल ऊपर तक आ गया है। तो हमारा केक बनके परफेक्टली रेडी है। इसको हम बाहर निकालेंगे केक टिन को और अच्छे से ठंडा हो जाने देंगे। जैसे ही केक ठंडा हो जाता है, हमने केक को बाहर निकाला है आ, केक के टिन से और गाइस आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया कलर आया है, कितनी अच्छी हाइट आई है। केवल 100 ग्राम मैदे से कितना बढ़िया और कितना बड़ा केक बन के रेडी हुआ है। तो मैं तीन पार्ट्स में इस केक को डिवाइड कर ले रही हूँ और आप देख सकते हैं टूटी फ्रूटी पूरे के पूरे केक में बिल्कुल इवनली फैली हुई है। तो गाइज़ ये केक की लेयर्स अभी के लिए हम रख रहे हैं साइड में। तो गाइज़ अभी मैं आपसे यहाँ पे शेयर करती चलूँ कि जो दूध डिलीवर करने के लिए आते हैं भैया हमारे यहाँ पे, वो मुझसे पूछ रहे थे केक्स के बारे में कि मतलब मैं कैसे बनाती हूँ, क्या करती हूँ। उन्होंने मुझसे पूछा कि एक पाउडर आता है जिसको मिल्क में मिला देते हैं तो उससे क्रीम बन जाती है, आप उसी वाले क्रीम से बनाते हो? तब गाइज़ मुझे रिमाइंड हुआ, एक्चुअली मुझे याद आया कि हाँ मुझे ये वाली रेसिपी आपसे शेयर करनी थी जो कि बहुत रिक्वेस्टेड रेसिपी थी और फिर मैं आपके लिए आज ये रेसिपी लेकर के आई। और फ्रेंड्स अब आते हैं मेन मुद्दे पे, <laughs> मतलब बिना whipped cream के आपको बनानी है whipped cream. तो गाइज़ इसके लिए ना आप whipping cream पाउडर परचेज़ कीजिए। जी हाँ फ्रेंड्स, इसकी शेल्फ लाइफ भी बहुत होती है, मतलब एक बार आप परचेज़ करके रख लेंगे तो इसमें डेट पड़ी होती है कि कितने दिनों तक आप इसको अच्छे से आराम से रख सकते हैं। ऑनलाइन भी अवेलेबल होता है और इसीलिए आप मंगा करके इसे स्टोर कर सकते हैं। लाइट हो ना हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता गाइस, आराम से आप इससे whipped cream बना सकते हैं। कैसे बनाएंगे वो मैं अभी आपको बताऊंगी। तो सबसे पहले तो गाइस बड़े सारे ब्रांड्स का अवेलेबल होता है ये, जो भी ब्रांड आपको पसंद हो आप ले सकते हैं। मैंने ये ऑनलाइन ही मंगाया था और ये जो बॉक्स मैंने लिया हुआ है गाइस ये साढ़े चार सौ ग्राम का बॉक्स है और इसका जो रेट इसमें पड़ा हुआ है वो है फोर हंड्रेड एंड एट्टी रुपीज़। जी हाँ फ्रेंड्स, ये व्हिपिंग क्रीम पाउडर का रेट कुछ ऐसा ही चलता है गाइस, एक्सपेंसिव थोड़ा सा आता है ये, बट क्योंकि जहाँ पे whipped cream मिलने का ऑप्शन ही नहीं होता है वहाँ के लिए ये बहुत अच्छा ऑप्शन है, बिकॉज गाइस इसके अलावा फिर कोई और चीज़ आसपास मिल नहीं पाती, तो ये बेस्ट काम करता है।
तो अभी इससे आपको बनानी कैसे है whipped cream, तो सबसे पहले देखिए मैं वे करके 100 ग्राम व्हिपिंग क्रीम पाउडर यहाँ पे ले ले रही हूँ, जिसको मैंने डाला है एक मिक्सिंग बोल में, और साथ ही एकदम ठंडा आधा कप दूध मैंने लिया है। जी हाँ फ्रेंड्स, बिल्कुल आइस कोल्ड मिल्क आपको लेना है, और आप चाहें तो वाटर भी ले सकते हैं, बट गाइस दूध लीजिएगा, ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आता है। और ये आधा कप दूध मैंने डाल दिया है इसी पाउडर में। फिर इलेक्ट्रिक बीटर की हेल्प से गाइस हमने इसको सबसे पहले तो फर्स्ट वन मिनट के लिए थोड़ा धीरे विप करना है। उसके बाद एकदम हाई स्पीड पे आपको इसको विप करना है कम से कम तीन मिनट के लिए। और उसके बाद आप देखेंगे कि हल्का हल्का गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है, ये अपने आप में मीठा होता है और साथ ही में इसमें वनीला का फ्लेवर भी होता है, मतलब फ्लेवर इसका बिल्कुल कम्प्लीटली एकदम whipped cream की तरह ही होता है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें अगर आपके यहाँ व्हिपिंग क्रीम अवेलेबल नहीं होती है तो, क्योंकि ये बेस्ट ऑप्शन है उसका। तो गाइज़ इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बताती चलूँ, इसका टेक्सचर जो है वो मिल्क पाउडर के जैसा होता है, लेकिन गाइज़ ये मिल्क पाउडर नहीं होता है। तो ये देखिए विप करते करते ये काफ़ी गाढ़ा हो गया है और जो आसपास लगती जा रही थी क्रीम उसको मैं स्पैचुला से सेंटर में लाती जा रही हूँ। और ग्रेजुअली आप देखेंगे guys in total I think छः या सात मिनट हुए होंगे और अभी ये हमारी क्रीम बिल्कुल स्टिफ पीक्स वाली बन करके तैयार हो गई है। जी हाँ फ्रेंड्स, हमेशा whipped cream को स्टिफ ही होना चाहिए ना। बट गाइस जैसे कि आपने देखा कि इसका वॉल्यूम काफ़ी ज़्यादा बढ़ा है, लेकिन whipped cream की तरह नहीं बढ़ा। जैसे whipped cream होती है ना गाइस, तो जितनी आप डालो उससे कम से कम डबल से ज़्यादा हो जाती है। तो गाइस ये डबल से ज़्यादा नहीं होता है। तो अभी स्टिफ पीक्स बनने के बाद मैंने इसको जा करके पंद्रह से बीस मिनट के लिए फ्रिज में रख दिया है। गाइज़ बीस मिनट करीब हो चुके हैं। फिर मैंने बाहर निकाली है क्रीम को और जैसे कि आप देख सकते हैं पहले से थोड़ी ज़्यादा स्टिफ ये लग रही है, मतलब ये सेट हो चुकी है। तो मैंने सबसे पहले पाइपिंग आपको दिखानी करके इसलिए मैंने इस क्रीम को एन वन नोज़ल वाले पाइपिंग बैग में ट्रांसफ़र कर लिया है। और ये देखिए मैंने क्रीम का सोल सा बनाया है और ये देखिए गाइस कितने परफेक्ट कट्स बने हैं, बहुत ही बढ़िया तरीके से हमारी क्रीम बन के रेडी हुई है। साथ ही में मैं ये देखिए रोजेस बनाती जा रही हूँ, स्टार डिज़ाइन बनाती जा रही हूँ, बॉर्डर वगैरह मैं सारे के सारे ये बॉर्डर्स बना करके आपको इसी क्रीम से दिखा रही हूँ। और मेरे हिसाब से बहुत ही परफेक्ट रिजल्ट आया है। जहाँ पर भी whipped cream अवेलेबल नहीं होती है ना गाइस, वहाँ पे whipping cream powder best option होता है। बहुत आसानी से तैयार भी हो जाती है इससे क्रीम। आपने देखा कितनी जल्दी फटाफट तैयार हो गई। तो गाइस क्योंकि ठंडी ठंडी हमारी क्रीम रेडी है, इसलिए सबसे पहले हम केक की फ्रॉस्टिंग करेंगे। उसके बाद मैं आपको व्हिपिंग क्रीम और व्हिपिंग क्रीम पाउडर दोनों में अंतर बताऊंगी, आ, क्या प्लस माइनसेज हैं सब बताऊंगी। तो सबसे पहले देखिए कि एक बोर्ड में मैंने ये क्रीम लगाई है, इसमें मैंने केक की पहली लेयर रखी है, मीठे पानी से इसको मॉइस्ट कर दिया और आ, मीठा पानी मतलब शक्कर और पानी दोनों को मिक्स करके फिर इसमें मैंने ये देखिए क्रीम लगाई है हमारी व्हिपिंग क्रीम पाउडर वाली। और जैसे कि आप देख सकते हैं गाइस मैं बहुत कम कम क्रीम लगा रही हूँ। जी हाँ फ्रेंड्स, मैं आपको रीज़न बताती हूँ। सौ ग्राम व्हिपिंग क्रीम पाउडर से आप कैसी फ्रॉस्टिंग और डेकोरेशन कर सकते हैं वो भी मैं आपको इस वीडियो में दिखा रही हूँ, ताकि आपके मेजरमेंट में प्रॉब्लम ना हो। Guys hundred gram whipping cream powder से इतनी ज़्यादा क्रीम नहीं बनती है कि आप बहुत ज़्यादा ज़्यादा लगा लें, कम क्रीम वाला केक इससे बन के रेडी होता है, परफेक्ट केक बनेगा, केक में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। बट गाइज बहुत ज़्यादा अगर आप क्रीम लगाएंगे ना तो फिर वो सफिशेंट नहीं रहेगी <laughs> इसलिए मैं कंजूसी से क्रीम लगा रही हूँ। तो क्रीम लगाने के बाद मैंने केक की दूसरी लेयर जो कि टॉप लेयर है उसको रखा, उसको भी मॉइस्ट किया, उसमें भी क्रीम लगा ली। और हम कोई फिलिंग नहीं कर रहे हैं क्योंकि अच्छे अमाउंट में हमने टूटी फ्रूटी ऑलरेडी इसमें डाली हुई है, इसलिए केक में टूटी फ्रूटी का फ्लेवर है। तो सेकंड वाली लेयर को ये देखिए सिज़र से मैंने थोड़ा सा कट किया था बराबर करने के लिए, ताकि साइड्स में ये दिखाई ना दे बाहर से केक की लेयर। फिर हमने केक की थर्ड लेयर को रखा है क्रीम लगाने के बाद में, उसको भी मॉइस्ट किया, उस पर भी हमने ये क्रीम लगाई है और केक के साइड्स पे भी थोड़ी थोड़ी क्रीम लगा करके सबसे पहले तो क्रम कोटिंग की है। जब अच्छे से क्रम कोटिंग हो गई है फिर हमने ज़्यादा अमाउंट में थोड़ी सी क्रीम सबसे पहले केक के टॉप पे रखी है और केक के साइड्स पे रखी है। तो गाइस जैसे कि आप देख रहे हैं इसका टेक्सचर ना आपको थोड़ा थोड़ा थिक लग रहा होगा, I am sure, क्योंकि जो whipped cream होती है ना वो काफ़ी लाइट होती है as compare to whipping cream powder वाली क्रीम। Whipped cream बहुत ज़्यादा लाइट होती है और इससे कहीं ज़्यादा स्मूथ होती है। बट गाइज ये थोड़ी सी हैवी होती है और थोड़ा सा बटर क्रीम की तरह इसका टेक्सचर होता है। तो ये देखिए, हालांकि इसको हैंडल करना थोड़ा सा आसान होता है मैं कहूँगी। तो गाइज केक स्क्रैपर से जब मैं इसे स्मूथ कर रही हूँ तो काफ़ी अच्छी स्मूथिंग इसकी हो जा रही है। और साथ ही में गाइज केक के साइड्स पे जो थोड़ी सी क्रीम निकली हुई है उसको हमने स्पैचुला की ही हेल्प से सेंटर में ला ला करके एकदम स्मूथ कर दिया है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं गाइज अच्छी खासी स्मूथिंग हो गई है केक की। Now cake के टॉप पे गाइज मुझे एक थोड़ा सा डिज़ाइन की जैसी बनानी है और गाइज उसके लिए मैंने एक चम्मच लिया हुआ है। तो गाइज ध्यान से देखिएगा, आप सभी मुझसे कई बार पूछते हैं कि ये वाला आपसे पैटर्न नहीं बनता है, तो ऐसे बनाइएगा, इस सेंटर में रख लीजिए। ये देखिए स्पून जो थोड़ा सा लंबा सा है और बस टर्न टेबल घुमाते जाइएगा और सीधी डायरेक्शन में बस रोटेशन में आप ये चम्मच घुमाते जाइएगा और आप देखेंगे कि अपने आप ही इतना प्यारा सोल बन जाएगा केक का। और गाइस आजकल ये बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है और इसको बनाने का चम्मच सबसे बढ़िया तरीका है। तो गाइस जैसे कि मैंने आपको बताया था कि हंड्रेड ग्राम क्रीम से जितनी क्रीम बनेगी उसी से हम केक की फ्रॉस्टिंग करेंगे और इसलिए देखिए बिल्कुल थोड़ी सी क्रीम हमारे पास बची हुई है जितनी मैं आपको दिखा रही हूँ। इसके अलावा I think एक या दो बड़ा चम्मच और होगी। तो सबसे पहले मैंने इस पर डाला है कुछ एक drops blue gel food colour mix किया, तो ये देखिए ब्लू कलर की क्रीम बन गई। सेम तरीके से मैंने दो बड़ा चम्मच पिंक कलर की क्रीम भी बना ली है। अब गाइज़ जितनी क्रीम बची है उसी से हम डेकोरेशन करेंगे। तो इसके लिए गाइज़ मैंने ब्लू कलर की क्रीम को सबसे पहले एन वन नोज़ल वाले पाइपिंग बैग में डाला है और क्लोज स्टार शेप वाले नोज़ल में डाला है हमने पिंक कलर की क्रीम को, और इसीलिए ट्रेंडी लेकिन मिनिमलिस्टिक डिज़ाइन हम बनाएंगे। तो गाइज़ साइड डेकोरेशन वाले केक्स बड़े ट्रेंडिंग में हैं, तो वही मैं बनाने जा रही हूँ। सबसे पहले रोजेट्स हम बना रहे हैं केक के साइड्स पे, एक थोड़ा सा बॉटम की तरफ, फिर थोड़ा सा ऊपर की तरफ, फिर थोड़ी दूर पे थोड़ा बॉटम की तरफ, फिर थोड़ा सा ऊपर की तरफ, ऐसे करके रोजेट्स बनाए ब्लू कलर के। और फिर पिंक कलर की क्लोज स्टार शेप वाली नोज़ल की क्रीम से हमने जो इन रोजेस के बीच में स्पेस है ना उस पर ड्रॉप ड्रॉप वाले फ्लावर्स रख करके फिल कर दिया है हमने ये साइड के पोर्शन को केक के। और ये देखिए बहुत ही बढ़िया कॉन्ट्रास्ट और बहुत ही सुंदर लग रहे हैं ये। गाइस फाइनली मैं इस केक को फिनिशिंग दे रही हूँ इन पिंक कलर के ड्रॉप फ्लावर्स के ऊपर सिल्वर कलर की स्प्रिंकलर्स डाल करके सेंटर में। इससे गाइस बड़ा ग्लो सा आ जाता है, है तो यूज़ करें, अदरवाइज़ आप ऐसे भी छोड़ सकते हैं, अच्छा ही लग रहा है केक।
और फाइनली केक के साइड्स पे, टॉप पे देखिए सबसे छोटे जो ज़ीरो नंबर वाली गोल्डन शुगर बॉल्स होती है ना, उनको थोड़ा थोड़ा मैंने स्प्रिंकल कर लिया है, जिससे कि बड़ा प्यारा सा गोल्डन बॉर्डर बन के तैयार हो गया है। फाइनली केक के सेंटर में मैंने लगाया है हैप्पी birthday का टैग। और ये देखिए गाइस, हमारा बहुत ही ब्यूटीफुल परफेक्टली ट्रेंडिंग बिना whipped cream के whipped cream वाला केक बन के रेडी हो चुका है। तो गाइस आपने देखा ना, बहुत ही बढ़िया हमारा केक बना है यहाँ पे। तो गाइस अभी मैं आपको whipping cream और व्हिपिंग क्रीम पाउडर के बीच में थोड़े से अंतर बता दूँ। पहली चीज़ तो ये कि व्हिपिंग क्रीम लाइट होती है बीट करने के बाद, व्हिपिंग क्रीम पाउडर जो होता है उसकी क्रीम हल्की सी हैवी होती है। Then whipping cream white ज़्यादा होती है, व्हिपिंग क्रीम पाउडर वाली क्रीम हल्की सी येलोइश टेक्सचर की होती है, क्रीम कलर का टेक्सचर होता है। व्हिपिंग क्रीम सस्ती पड़ती है, व्हिपिंग क्रीम पाउडर एक्सपेंसिव पड़ता है। और साथ ही में गाइज़ अगर आप केक के ऑर्डर्स लेते हैं तो प्लीज़ व्हिपिंग क्रीम ला करके रखें, because whipping cream powder काफ़ी एक्सपेंसिव पड़ जाता है, इसलिए केक बनाने की कॉस्ट उससे बढ़ जाएगी। बट सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट गाइस, जहाँ पे व्हिपिंग क्रीम अवेलेबल नहीं होती है वहाँ के लिए whipping cream powder best option है। ये था मेरी तरफ से आपके लिए वीडियो व्हिपिंग क्रीम पाउडर से whipped cream बना करके whipped cream वाला केक बनाने का। आई होप आपको यूज़फुल लगा हो। Thank you so much for watching. Happy cooking.